सो व्हाट is up guys, कैसे हैं आप सभी लोग। तो भी आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं 2023 Hyundai Verna के बारे में। ये गाड़ी जो है दोबारा से स्पाई करी गई है दिल्ली में और इस गाड़ी का लॉन्च जो है वो मार्च में हमें देखने को मिलने वाला है। जैसे कि आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा, ऑटो एक्सपो में हमें इस गाड़ी की कोई भनक भी देखने को नहीं मिली थी। तो ये जो नेक्स्ट जनरेशन 2023 Hyundai Verna है तो वो भाई अपना मार्केट डेब्यू करने वाली है मार्च में। अगर मैं इस गाड़ी के बारे में बात करता हूँ तो ये गाड़ी सीधा सीधा होंडा सिटी का राइवल बनने वाली है और ऐसा दिख रहा है कि ये गाड़ी जो है लास्ट फेज ऑफ टेस्टिंग की तरफ बढ़ रही है, क्योंकि इस गाड़ी का जो कैमोफ्लेज है वो हमें थोड़ा भी कम होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। लॉन्च से पहले इस गाड़ी को दिल्ली फरीदाबाद बॉर्डर की तरफ देखा गया था, जो आगे आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, कुछ स्पाई शॉट्स आप लोगों को देखने को मिल जाते होंगे। और ये गाड़ी जो है वॉक्सवैगन वर्चस, स्कॉडा स्लाविया जैसी गाड़ी से कम्पीट करने वाली है। सो अगर मैं इस गाड़ी के Dimensions के बारे में बात करता हूँ तो भाई विजुअल्स के हिसाब से जो 2023 Hyundai Verna है वो हमें थोड़ी सी बड़ी देखने को मिल जाती है करंट वर्जन से। इस गाड़ी का जो इंक्रीज डायमेंशन है वो सीधा सीधा fifth generation Honda City, Skoda Slavia, Volkswagen Virtus Duo के साथ कॉम्पीट करने के लिए करा गया है। अगर मैं इसके एस्थेटिक लुक्स के बारे में बात करता हूँ तो ये गाड़ी सीधा सीधा मिनी इलांट्रा की तरह हमें देखने को मिल जाएगी। अगर मैं आप लोगों को एक बात बताता हूं तो ग्लोबल इलांट्रा में हमें फेसलिफ्ट देखने को मिलने वाला है कुछ ही टाइम में, तो ये गाड़ी कुछ ना कुछ मिनी इलांट्रा की जो फेसलिफ्ट आने वाला है उसकी तरह हमें देखने को मिल जाएगी। अगर मैं इसके कुछ एंगल्स के बारे में बात करता हूँ, जिस एंगल से इस गाड़ी को देखा जाता है तो काफी ज्यादा ये इलांट्रा की ही तरह हमें देखने को मिल जाती है। तो भाई इस गाड़ी के थोड़ा सा लुक्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो इस गाड़ी में हमें एग्रेसिव स्टाइल फ्रंट एंड देखने को मिल जाएगा, बोल्ड क्रीजेस और डायमंड कट अलॉय व्हील्स देखने को मिलेंगे। इस गाड़ी में हमें सेंशियस स्पोर्टीनेस थीम देखने को मिल जाएगी, जिससे 2023 Hyundai Verna काफी ज्यादा अच्छा ऑप्शन बन जाएगा अपने सेगमेंट में। अगर मैं इसके फ्रंट एंड के बारे में बात करता हूं तो इसमें हमें व्हाइट ग्रिल देखने को मिल जाती है जो कि बम्पर पे नीटली फिटेड है। अगर मैं इसके एलईडी हेडलैम्प्स के बारे में बात करता हूं तो इसमें हमें स्लीक एलईडी हेडलैम्प्स देखने को मिल जाएंगे जो कि काफी ज्यादा शार्प से हमें देखने को मिलेंगे। इसके रियर एंड्स के बारे में बात करता हूं तो रियर एंड्स में हमें एलईडी हेडलैम्प्स देखने को मिल जाएंगे जो कि आपस में कनेक्टेड होंगे एलईडी लाइट स्ट्रिप के साथ। अगर मैं इसके अंदर के बारे में बात करता हूं तो काफी ज्यादा लुक इसका अंदर का टुसॉन के जैसा होने वाला है। इसमें हमें डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर और साथ ही साथ टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट यूनिट आपस में जुड़ी हुई देखने को मिलेगी। इसके कुछ हाईलाइट्स के बारे में आप लोगों को बताता हूं कि जो मेन मेन हाईलाइट्स इस गाड़ी के हैं फीचर्स के मामले में मैं आप लोगों को बताता हूं। लेवल वन एडीएस फीचर हमें इस गाड़ी में देखने को मिल जाएगा, 360 degree camera, blue link, ventilated seats, ambient lighting, electric sunroof जैसे फीचर्स हमें इस गाड़ी में देखने को मिलेंगे। अगर मैं इस गाड़ी के सेफ्टी के बारे में बात करता हूं तो काफी ज्यादा फोकस इस गाड़ी का सेफ्टी पर भी रहेगा। इस गाड़ी में हमें 4 airbags as a standard provide किए जाएंगे Hyundai की तरफ से। इसके कुछ स्पेसिफिकेशंस के बारे में आप लोगों से बात कर लेता हूं तो 2023 Hyundai Verna हमको 1.5 लीटर पेट्रोल और डीजल ऑप्शन के साथ प्रोवाइड की जाएगी। एमिशन नॉर्म्स को काफी ज्यादा टाइट किया गया है गवर्नमेंट की तरफ से, लेकिन उसके बाद भी ये जो 2023 Hyundai Verna है वो हमको डीजल ऑप्शन प्रोवाइड करेगी। अगर मैं इसके पेट्रोल मोटर के बारे में बात करता हूं तो वो हमें 160 PS of power and 260 newton metre of torque provide करेगी, जो कि टर्बो चार्ज पेट्रोल मोटर देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ इसमें हमें 7 स्पीड डीसीटी के साथ पेयर देखने को मिल जाएगा। और ये जो 1.5 लीटर का टर्बो पेट्रोल मोटर है ये सीधा सीधा 1.4 लीटर टर्बो ऑप्शन को रिप्लेस करेगा, जो कि क्रेटा में भी हमें देखने को मिल जाता है। और साथ ही साथ इसमें हमें 1.5 लीटर का पेट्रोल यूनिट भी जो नेचुरली एस्पिरेटेड होने वाला है वो भी प्रोवाइड किया जा सकता है as a base engine option, जो कि आप लोग खरीद सकते हो। सर आप लोग मेरे को नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि आप इस गाड़ी के बारे में क्या सोचते हो, क्या लगता है आपको इस गाड़ी के बारे में। प्राइसेस का मैं आप लोगों को कुछ आइडिया दे देता हूँ। ऐसा बताया जा रहा है कि इस गाड़ी का जो प्राइस है वो स्टार्ट होने वाला है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट टेन लाख रुपीज से, जो कि मेरे हिसाब से जाएगा ग्यारह लाख रुपए तक। इस गाड़ी का ग्यारह बारह लाख रुपए तक इसका स्टार्टिंग प्राइस रहने वाला है। और जो जाएगा यार वो जाने वाला है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ट्वेंटी वन लैक्स के करीब तक, क्योंकि इस गाड़ी में काफ़ी ज़्यादा फीचर्स वगैरह प्रोवाइड कराए जाएंगे Hyundai की तरफ से। तो यार आप लोग मेरे को नीचे कमेंट करके इस बारे में ज़रूर बताना। काफ़ी ज़्यादा रेंडर्स भी मैंने आप लोगों को ऑलरेडी दिखा दिए हैं इस वीडियो में, जो कि आप लोग अपनी देख सकते हो। तो यार आप लोग बताओ इन रेंडर्स के हिसाब से आपको गाड़ी कैसी देखने को मिली है, क्या लग रहा है आप लोगों को। तो चलो यार आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, और मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में।